गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? सब अच्छे हैं? मुझे विश्वास है जी कि आप लोग सब अच्छे हैं, और अगर अच्छे नहीं हैं तो कोशिश करिए अच्छे रहने का, हैप्पी रहने का, पॉजिटिव रहने का। आप लोगों ने मुझे बहुत सारे चार्ट्स प्रोवाइड किए हैं, अपने पर्सनल डिटेल प्रोवाइड किए हैं, उसके लिए मैं आप लोगों को दिल से थैंक यू बोलता हूँ। Thank you so much. मुझे आप लोगों के चार्ट्स रीड करने में बहुत मज़ा आता है, मुझे उसमें अपना पीस ऑफ माइंड मिलता है, इसलिए मैं आप लोगों को चार्ट रीडिंग प्रोवाइड करता हूँ। मैं एट प्रेजेंटली 25 तारीख तक का डेट दिया था, जो कि 25 तारीख तक मैं आप लोगों की चार्ट रीडिंग कर, आप लोग प्रोवाइड करिए डिटेल्स और मैं आपके चार्ट रीडिंग प्रोवाइड करूंगा। बट एट प्रेजेंटली मैं उससे पहले ही चार्ट रीडिंग प्रोवाइड कर रहा हूं आप लोगों को। उसका रीज़न ये है कि मुझे बहुत सारे चार्ट्स मिले हैं और मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा उसका प्रेशर बन गया है जी कि मुझे वो करना है, आप लोगों को दिखा देना है। तो वो जो देने, देने का जो काम शुरू किया है वो मुझे आज से मैंने शुरू कर दिया, बिकॉज इतने सारे चार्ट्स हैं और मैं सबको इतना इतने सारे चार्ट में रीड नहीं कर सकता। तो जिनके चार्ट्स मैं रीड नहीं कर पाऊँगा, प्लीज़ डोंट गेट नेगेटिव। आप लोगों को मेरा दिल से सॉरी है। आप लोग का चार्ट मैं कोशिश करूँगा जी कि अगली बार रीड करूँ, और उसके लिए आप लोगों को कुछ करना होगा, वो मैं आपको वीडियो के एंड में बताता हूँ। आप वो कर दीजिएगा, आपका चार्ट फिर से सिलेक्शन में मैं डाल दूँगा। अब बात आती है जी कि मैं कौन से चार्ट रीड कर रहा हूँ। एट प्रेजेंटली मैं जो चार्ट रीड करने वाला हूँ वो मैं अभी आपकी स्क्रीन पे आपको देता हूँ। ये चार्ट मैं आज रीड करने वाला हूँ, ये सैजिटेरियस लगन की चार्ट है, ये ईशान जी की चार्ट है। ईशान जी 29 प्लस ईयर्स के हैं। जितना उन्होंने मुझे डिटेल दिया और जितना मैंने कैलकुलेट किया तो वो 29 साल प्लस हैं, तो और सैजिटेरियस लगन के। तो ईशान जी के दो सवाल हैं। पहला सवाल यह है कि, कि वो बिजनेस करें या जॉब करें, और दूसरा सवाल है कि foreign settlement होगा कि नहीं होगा। ईशान जी की अभी महादशा चल रही है राहु की, जो 2033 तक चलेगी, और अंतर्दशा चल रही है शनि की, जो अगस्त तक चलेगी, और फिर उसकी अंतर्दशा आएगी मरकरी की, जो 2026 तक चलेगी। ईशान जी आपके दो सवाल हैं, दो सवाल जो हैं वो इंटरकनेक्टेड हैं और दोनों का जवाब क्या बोलते हैं एक तरीके से एक ही वार से हो सकता है, मतलब एक ही सोच अगर आपने दिमाग पे रखें तो हो सकता है। सबसे पहले तो मैं आपको ईशान जी ये बोल दूं जी कि आपकी महादशा जो चल रही है वो राहु की चल रही है। राहु ज़िंदगी में हमेशा कंफ्यूजन क्रिएट करता है और आपके ट्वेल्थ हाउस में राहु आके बैठ गया है। तो अगर आप सोच रहे हैं कुछ और आप कुछ करना चाह रहे हैं तो उसमें बार बार थोड़ा डिले, कुछ बाहर का असर और काफ़ी सारा अंदर का असर, जो खुद की थिंकिंग है वो कंफ्यूजन क्रिएट कर रही है। और ये जो कंफ्यूजन क्रिएट कर रही है इसी कारण आपका डिसीजन मेकिंग हो नहीं पा रहा है।
राहुल जी, मैं आपको ईश, सॉरी ईशान जी, आपको मैं यही एडवाइस दूंगा कि राहु की दशा में सबसे पहले तो अपने आप को काम करिए, कंपोज करिए, बैठ के एक दिन अच्छे से सोचिए जी कि मेरी ज़िंदगी में क्या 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 चीज़ें हैं और कैसी कैसी चीज़ें हैं। और जब आप वो चीज़ सोच लें, सोचने के बाद डिसाइड करिए कि आज आपने अब करना क्या है। दिन अपनी ज़िंदगी के एक अपने ज़िंदगी के जो डिसीजंस हैं वो अब आपको खुद लेने होंगे। आप खुद सोचिए, कंफ्यूजन में मत रहिए। अगर कंफ्यूजन में रहेंगे तो राहु और कॉम्प्लिकेटेड करता चला जाएगा चीज़ों को। लेकिन अब आपने एडवाइस मुझसे मांगी है तो मैं आपके चार्ट पढ़ के जितना दे सकता हूँ एडवाइस, उसको अगर आप पसंद करें तो उस पर अमल ज़रूर करिएगा। आपकी अंतर्दशा जब लगेगी मरकरी की राहु के अंदर, तब आपके पास दोनों अपॉर्चुनिटी आएंगी, बिजनेस भी और जॉब भी। मैं प्रेफर करूंगा जी कि आप कोई जॉब ले लें। उसका रीज़न ये कि हो सकता है आपको कोई गवर्नमेंट जॉब की प्रेफरेंस आ जाए। आप शायद ऑलरेडी किसी गवर्नमेंट जॉब में हो और अगर नहीं है तो हो, होने के चांसेस बहुत अच्छे हैं आपका गवर्नमेंट जॉब की प्रेफरेंस आ जाए और आप गवर्नमेंट जॉब में चले जाएं। दूसरा रीज़न ये है कि राहु अगर महादशा में चल रहा है तो हो सकता है आपके बर्थ प्लेस से आपका जॉब बाहर लगे। तो आप अगर foreign settlement की जो बात कर रहे थे, हो सकता है आपको एक्सटर्नल मिनिस्ट्री या एक्सटर्नल एम्बेसीज में कहीं पे आपकी नौकरी लगने के चांसेस हो जाए, आप उसमें ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बात यहाँ पे आके एक और शुरू होती है कि बिज़नेस भी आप कर सकते हैं यहाँ पे बैठे हुए मरकरी के थ्रू। आप कन्वीनियंस और बेनिफिट्स बिजनेस से भी उठा सकते हैं। आप अपनी वोकल और आपके अपनी पर्सनल कम्युनिकेशन के थ्रू, मरकरी कम्युनिकेशन और अपनी कैलकुलेटिव ब्रेन के थ्रू आपको अच्छा बिजनेस अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेगा मरकरी। सिर्फ दिक्कत यहाँ पे ये है जी कि आप अपने घर पे बैठ के अगर सोच रहे हैं जी कि आपका कुछ हो जाए, वो राहु होने नहीं दे रहा है यहाँ बैठ के। इसलिए एडवाइस दूंगा जी कि घर पे बैठते बैठते सोच लीजिए करना क्या है, और उसके बाद अपॉर्चुनिटी आप फॉरेन में ढूंढेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि महादशा आपकी राहु की चल रही है और वो 2033 तक चलेगी, जो कि अभी 10 साल और है। तो 10 साल के लिए आप कोशिश ये करिए जी कि 10 साल के लिए अगर आप फॉरेन कहीं ले रहे हैं, अपने बर्थ प्लेस से कहीं से भी दूर अगर आप कहीं कुछ कर रहे हैं, जॉब ले रहे हैं, तो आपके लिए बेनिफिशियरी रहेगा। दूसरी बात आती है कि अगर आप कोई बिज़नेस करना चाहते हैं तो अगर आप शादीशुदा हैं, आपने मुझे बताया नहीं है आप शादीशुदा, मैंने पूछा भी नहीं है, और आपको आपको आप आपको पता है कि आप क्या हैं, शादीशुदा हैं या आप पार्टनरशिप रिलेशनशिप, आप किसी रिलेशनशिप में हैं, कुछ है, वो आप बेहतर समझते हैं, तो आप अपने हिसाब से वो चला वो देख लीजिए। तो अगर आप शादीशुदा हैं तो वाइफ की हेल्प लेके आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियरी रहेगा। वाइफ की हेल्प से आपको अच्छा बिजनेस अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड होगा। तो अगर आपकी वाइफ है, मैरिड हैं आप, या आपकी मदर हैं, आपकी मदर आपके सपोर्टिव हैं, तो आप अपनी मदर का हेल्प या और वाइफ के हेल्प के थ्रू आप अच्छा बिजनेस कर सकते हैं। कन्वीनियंस की आपकी लाइफ में मिलेगी, अगर अगर आप जॉब करेंगे तो ज़्यादा अच्छी तरीके से मिलेगी, एक सेटल कन्वीनियंस मिलेगी। बिजनेस में ऑब्वियसली कम्युनिकेशन का बिजनेस करेंगे तो अप्स एंड डाउन्स रहेगा। अगर जब राहु की दशा में मंगल की महा अंतर्दशा चलेगी तब आपको अच्छा खासा बिजनेस कन्वीनियंस का अच्छा फ़ायदा मिलने के चांसेस बन जाते हैं और जॉब भी अच्छी मिलने के चांसेस होने के बन जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे मंगल के ही घर में राहु बैठा हुआ है और मंगल भाग्येश भी होके बैठा हुआ है फोर्थ हाउस में। बात अब बचती है जी कि आपकी कुंडली में कई सारी और सारी चीज़ें हैं जिसके बारे में मैं आपको पर्सनली डिस्कस कर सकता हूँ, लेकिन वो मैं पर्सनल रीडिंग पे करूँगा। अगर आप चाहें तो आप मेरे से पर्सनल रीडिंग ले लीजिएगा, लेकिन यहाँ पे आपने दो जो सवाल पूछे उसके रिगार्डिंग मैंने जवाब दिया है। पार्टनरशिप का बिजनेस थोड़ा सोच समझ के कीजिएगा, लेकिन हाँ अगर वाइफ है तो उनके साथ आप ज़रूर कर सकते हैं। उनके उनके आने के बाद आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। वाइफ के आने के बाद आपकी आपकी पर्सनैलिटी, आपकी ग्रोथ अच्छी हो, हो हुई है या हो जाएगी। तो शादी करने का आप सोच सकते हैं। अभी अगर आपका एज 29 प्लस है तो 32 तक अगर आप 26 साल तक, 26 तक आप 32 के आसपास होंगे तो 32 इयर्स पे आप अपना ग्रोथ देख सकते हैं। अगर आप मैरिड नहीं हैं तो अपनी मैरिड लाइफ देख सकते हैं और उसके बाद आपका पर्सनल ग्रोथ हो सकता है बिजनेस पे। मेरा एडवाइजरी ये रहेगा कि जॉब करते करते बिजनेस का सोचें और foreign settlement का करिए, फॉरेन में बिजनेस करने का सोचिए, फॉरेन से रिलेटेड कोई काम करिए, मतलब अपने बर्थ प्लेस से हट के कहीं दूर से करिए। बिजनेस करते हुए करते कोई जॉब जॉब का मत सोचिए। जॉब करते करते पहले एक जॉब पकड़ लीजिए, काम पकड़ लीजिए, वर्क करिए, अपनी मेहनत से आप कमा लेंगे तो अपना काम पकड़ लीजिए, कहीं बाहर पकड़ सकते तो बाहर पकड़ लीजिए, कम्युनिकेशन के थ्रू पकड़ लीजिए, तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। रेस्ट अगर आप बैंकिंग वगैरह में भी पकड़ सकते हैं तो पकड़ लीजिए, या कोई भी चीज़ जो कम्युनिकेशन से रिलेटेड हो, मीडिया रिलेटेड हो, कुछ भी हो, आप पकड़ सकते हैं, आप कर सकते हैं। राहु आपको अच्छा बेनिफिट दे जाएगा यहाँ पे। तो दो अंतर्दशा में जब मरकरी चलेगी तब आपका अच्छा टाइम चलेगा। अगस्त तक थोड़ा सा ख़राब टाइम है, उतना अच्छा टाइम नहीं है। शनि आपको स्ट्रगल करवा रहा है, तो शनि के स्ट्रगल को एक्सपीरियंस कीजिए और उससे सीख लीजिए और अपने दिमाग को कॉन्सेंट्रेट कीजिए।
कंसंट्रेट करके जो चीज़ आपके दिमाग से निकल, आप अंदर से जो चीज़ आपकी आवाज़ आ रही है वो कीजिए। मैं ये नहीं कहता जी कि मैंने जॉब बोला है तो आप जॉब ही कीजिए, आप बिज़नेस भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके अंदर से आवाज़ आ रही है तो। अगर आपके अंदर से आवाज़ नहीं आ रही है तो मैं बोलूँगा जी कि अगर आपके अंदर, तो आप मेरे एडवाइस को मान लीजिए थोड़ा सा, बिकॉज यहाँ पे तीन प्लैनेट बैठे हैं, तीनों की दृष्टि आपके वर्किंग हाउस पे है और उनमें से एक वर्किंग हाउस का ही ओनर है, तो ये आप लोग के लिए काफ़ी अच्छा रिजल्ट प्रोवाइड करेगा। सेकेंडली, ये भाग्येश बन के बैठा हुआ है, यहाँ से बिजनेस से वो छठा घर पे बैठा है, तो बिजनेस के लिए ये थोड़ा सा राहु का अच्छा नहीं होगा, डेप्थ में लोन वगैरह की लाइबिलिटी प्रोवाइड कर सकता है। लेकिन यहाँ पे मम्मी के थ्रू अगर आप बिजनेस करेंगे तो अच्छा रहेगा, वाइफ के थ्रू करेंगे तो भी अच्छा रहेगा, क्योंकि वाइफ का प्लेनेट टेंथ हाउस में बैठा हुआ है, तो दो तीन साल के लिए अच्छा रहेगा। लेकिन जॉब के लिए आपका बहुत अच्छा रहेगा, बिकॉज यहाँ से वो भाग्येश होके चल रहा है, तो भाग्येश होके अगर चलेगा तो मंगल का घर में मंगल यहाँ बैठा हुआ है तो अच्छा काम कर देगा, आपके कन्वीनियंस बेनिफिट सब प्रोवाइड करेगा और इसकी दृष्टि से आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा, वर्क के थ्रू में अच्छा बेनिफिट मिलेगा। तो ये चार्ट रीडिंग थी आपकी, दो सवालों के जवाब देने की मैंने कोशिश करी है। सबको एडवाइस ये दूंगा कि फ्रेंड्स प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और जिन जिनके चार्ट्स मैं रीड नहीं कर पा रहा हूँ उन लोगों को रिपीटेड आपको अपना चार्ट भेजना पड़ेगा, आपको रिपीट वर्ड लिखना पड़ेगा और फिफ्थ ऑफ जुलाई लिखना पड़ेगा। रिपीट लिख के फिफ्थ ऑफ जुलाई लिख दीजिए। आपके चार्ट्स अगर उस और चार्ट्स नए चार्ट्स के साथ मिला के फिर से सिलेक्शन प्रोसेस से मैं कोशिश करूँगा आप लोगों का फ्री प्रिडिक्शन प्रोवाइड कर सकूँ। चैनल में मैं लिमिटेड ही चार्ट्स प्रोवाइड कर सकता हूँ, बिकॉज मेरी भी एबिलिटी पे, मेरी भी पर्सनल ह्यूमन एबिलिटी है, तो मैं अपनी ह्यूमन एबिलिटी के बेसिस पे ही आप लोगों को मदद कर पाऊँगा। बट मैं बहुत थैंकफुल हूँ जी कि आप लोगों ने मेरे को अपने पर्सनल डिटेल्स प्रोवाइड किए। आप लोगों की प्रॉब्लम्स देख के मुझे भी काफ़ी कंसर्न होता है कई सारी चीज़ों को लेके, लेकिन मैं लिमिटेड चीज़ों का जवाब दे सकता हूँ, क्योंकि क्या बोलते हैं, इतने सारे चार्ट्स मैं फ्री ऑफ कॉस्ट रीड करना मेरे लिए मुश्किल होगा और वो।